Hello guys, कैसे आप सब? I think आप सभी एकदम मस्त होंगे। दोस्तों मेरा नाम है फैज और आप सभी देख रहे हैं टेक FZF Jan Sewa Kendra से जुड़ी एक और नई वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों अगर आप सभी लोग भी मेरी तरीके सीएससी सेंटर या Jan Sewa Kendra अपने एरिया में ओपन कर रखे हैं तो हंड्रेड परसेंट आपके पास कभी ना कभी कोई कस्टमर आया होगा जो आपसे बोला होगा कि भाई मेरा पैन कार्ड खो गया है और उसका मेरे पास कोई भी ना फोटो कॉपी है, ना कोई प्रूफ है, ना मेरे पास मेरा पैन नंबर है। तब आप लोग क्या करते हैं, आप सभी लोगों में से जिनको नहीं पता वो उसको वापस कर देते हैं। लेकिन आप लोग इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखते रहिएगा। इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को सिखाता हूं कि अगर आपके पास कोई भी ऐसा कस्टमर आया हुआ है जिसके पास पैन कार्ड का उसके कोई भी प्रूफ नहीं है तो आप उसके pan number को कैसे बता सकते हैं। जब आपको एक pan number मिल जाएगा ना उसका, तब आप उसका दोबारा से अप्लाई कर सकते हैं। दोबारा से अप्लाई करना आप सभी लोगों को आता ही होगा। तो आप लोग इस video को स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखते रहिएगा। इस video में आप लोगों को यह भी पता चल जाएगा कि अगर किसी का पैन कार्ड खो जाता है और उसके पास pan number नहीं है तब आप उसका पैन कार्ड का नंबर कैसे निकाल सकते हैं। हाँ, इसमें आप अपने कस्टमर से एक्स्ट्रा चार्ज भी ले सकते हैं। नॉर्मली आपके एरिया में चार्ज कितना होगा पैन कार्ड का, या तो 180 होगा या 200 होगा। लेकिन अगर कोई भी प्रूफ उसके पास नहीं है उसके पैन कार्ड का, या दोबारा आप उसको अप्लाई करते हैं ना, उसका कोई भी प्रूफ नहीं, कोई pan number नहीं है ना, तब आप उससे 250 या 300 जो भी आपके एरिया में चार्ज हो उतना चार्ज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आप सभी लोगों को लेके चलता हूं अपने लैपटॉप स्क्रीन पे और आप लोगों को सिखाता हूं कि अगर आपके कोई भी जो कस्टमर आया हुआ है उसका पैन कार्ड खो गया है तो आप लोगों को उसके पैन कार्ड का नंबर कैसे ढूंढना है जिससे आप उसको दोबारा अप्लाई कर सकें। तो दोस्तों अभी आ चुके हैं हम लोग अपनी लैपटॉप स्क्रीन पे। यहाँ पर मैं आप सभी लोगों को सिखाता हूँ कि आप सभी लोग खोए हुए पैन कार्ड के नंबर को कैसे निकाल सकते हैं जिससे आप उसे दोबारा अप्लाई कर सकें। तो इसके लिए सबसे पहले आप लोगों को अपने किसी भी ब्राउजर में आ जाना पड़ेगा, लैपटॉप या कंप्यूटर में। जैसे मैं गूगल क्रोम में आ गया हूँ। यहाँ पर आप लोगों को सर्च बार में आना है और लिखना है एच डी प्रिंट पोर्टल। आप लोगों को ये लिख के सर्च कर लेना है। आप लोगों को पहली वेबसाइट मिल जाएगी, ये प्रिंट पोर्टल है, एक एच डी प्रिंट पोर्टल। इसको आप लोग सही वे में यूज़ करिएगा, मतलब इस पर कोई भी आप गलत यूज़ मत करिएगा, नहीं तो उसका जिम्मेदार मैं और मेरा चैनल बिल्कुल भी नहीं होगा। मैं आप लोगों को बता रहा हूँ जेन्युइन यूज़ करने के लिए कि आप लोग किसी के भी पैन कार्ड के नंबर को कैसे निकाल सकते हैं अगर वो पैन कार्ड का नंबर भूल गया है और उसके पास कोई भी प्रूफ नहीं है पैन कार्ड का। तो इसके लिए आप लोग जब इस पोर्टल पर आ जाएंगे ना, उसके बाद आप लोग लॉगिन के बटन पर क्लिक करिएगा। लॉगिन बटन पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर अपनी आईडी और पासवर्ड डाल लेनी होगी। यहाँ पर मेरे पास मेरा एक ऑप्शन दिख रहा है क्रिएट न्यू यूजर, आप लोगों को इस पर क्लिक करना होगा और यहाँ से आप इसकी आईडी बना सकते हैं। अगर आप सभी लोगों को आईडी बनाने में कोई प्रॉब्लम आ रही है ना, तो आप सभी लोग मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कर दीजिएगा। आप सभी लोगों को स्क्रीन पे जो अभी नंबर दिख रहा है ना, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप इस पर मैसेज कर दीजिएगा। मैं आप सभी लोगों को प्रोसेस बता दूंगा कि आप सभी लोग इसकी आईडी कैसे ले सकते हैं। तो जब आप लोगों को इसकी आईडी मिल जाएगी तो आप लोग यहाँ पर यूजर आईडी में आईडी और पासवर्ड में पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लीजिएगा। मैं आप लोगों को लॉगिन करके आगे की वीडियो दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपनी आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन कर ली। यहाँ पर सेव का बटन दे रहा है, मैं सेव कर लूंगा अपनी आईडी पासवर्ड। उसके बाद मैं ओके के बटन पर क्लिक करूंगा। तो यहाँ पर आप लोग देख लीजिए मेरे वॉलेट में ट्वेंटी सेवन रुपीज़ दिख रहा है। तो यहाँ पर आप लोगों को ये भी चीज़ ध्यान में रखनी है कि आप लोगों का जो भी पैन कार्ड आप लोग यहाँ पर निकालेंगे ना pan number, उसके लिए आप लोगों को ट्वेंटी रुपीज़ का पेमेंट करना पड़ता है। आप अपने कस्टमर से हंड्रेड रुपीज़ ईजिली चार्ज कर सकते हैं इसके एक्स्ट्रा, मतलब हंड्रेड रुपीज़ आप इसके पैन नंबर के निकालने के ले सकते हैं और दो दो सौ रुपये या डेढ़ सौ रुपये जो भी आपके एरिया में चार्ज पड़ता हो उतना आप पैन कार्ड अप्लाई करने के लिए ले सकते हैं। तो आप टोटल तीन सौ रुपये अर्न कर सकते हैं अपने कस्टमर से, अगर उसके पास पैन कार्ड का कोई भी प्रूफ नहीं है तब। यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ और ध्यान रखनी है, जिसका भी आप पैन नंबर निकालेंगे ना उसका पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, तभी आप निकाल सकते हैं, नहीं तो निकाल सक-, नहीं निकाल सकते। तो आप सभी लोगों को मैं सबसे पहले बता दूं कि आप लोगों को इस पोर्टल में रिचार्ज कैसे करना है। तो बस आप लोगों को रिचार्ज वॉलेट पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर अमाउंट लिखना है, जैसे मैंने ट्वेंटी लिख दिया। उसके बाद ऐड मनी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर एक क्यूआर कोड जनरेट हो जाएगा। सिंपली फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम जिससे भी आप चाहें यहाँ पर क्यूआर कोड पे पेमेंट कर दीजिएगा। ये रिडायरेक्ट होके आपके सीधे सीधे वॉलेट में जुड़ जाएगा, जहाँ आप लोगों को भी मेरा ट्वेंटी सेवन दिख रहा था। यहाँ पर आप लोग देख लीजिए मेरा ट्वेंटी सेवन दिख रहा है ना वॉलेट टू, इसमें आप लोगों को दिख जाएगा। अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि आप सभी लोगों को पैन कार्ड के नंबर को कैसे फाइंड करना है। तो आप लोगों को ये जो पोर्टल दिख रहा है ना, इसमें आप लोग नीचे आइएगा तो यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन दिख जाएगा इंस्टेंट पैन फाइंड। आप लोगों को बाकी ऑप्शन से नहीं, मतलब आप लोगों को बस इस पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर ऑप्शन दे रहा है इंस्टेंट पैन फाइंड, आप लोगों को इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर देख लीजिए लिख चुका है dear user your wallet balance is low at thirty. अब शायद इसका चार्ज बढ़ गया। अभी थोड़ी देर पहले मैंने ट्राई किया था कुछ टाइम पहले, तो यहाँ पर मेरा क्या चार्ज दिख रहा था, ट्वेंटी रुपीज़ में हो रहा था, लेकिन अभी इस पर मुझे टेन रुपीज़ पेमेंट और करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं टेन रुपीज़ पेमेंट और किए दे रहा हूँ। तो यहाँ पर मेरा क्यू आर कोड खुल गया। इसी बहाने आप लोग ये भी सीख जाएंगे इस पर पेमेंट कैसे करना है। तो मैं यहाँ पर अपना पेटीएम ओपन कर रहा हूँ अपने फ़ोन में। पेटीएम ओपन होने के बाद मैं बस स्कैन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर पेमेंट कर दूंगा। तो यहाँ पर मैंने पेमेंट कर दिया है, बस ये पेमेंट रिडायरेक्ट हो रहा है। यहाँ पर मेरा पेमेंट जो रिडायरेक्ट होना था ये मेरे फ़ोन से मेरा पेमेंट कर दिया। यहाँ पर आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं टिक लग चुका है कि मेरा पेमेंट ऐड हो गया। यहाँ पर देख लीजिए पेमेंट सक्सेसफुल। आप लोगों का दोबारा से मुझे लॉगिन करने को बोल रहा है, मैं पासवर्ड पे जाके दोबारा सेव आईडी कर रखा हूँ अपनी, तो लॉगिन कर लूँगा वहीं पर क्लिक करके। आप देख लीजिए यहाँ पर मेरा जहाँ ट्वेंटी सेवन दिख रहा था यहाँ पर आप थर्टी सेवन दिख रहा। अब पैन कार्ड मुझे निकल आएगा, बस तीस रुपये का चार्ज यहाँ पर कटेगा। यहाँ पर मैं आप लोगों को नीचे फिर से क्लिक करके दिखा दे रहा हूँ इंस्टेंट पैन फाइंड। इस पर जैसे ही मैं क्लिक करूँगा, थोड़ा सा मैं नीचे स्क्रॉल कर लूँ तो यहाँ पर ऑप्शन दे रहा है इंस्टेंट पैन फाइंड, इस पर मैंने क्लिक कर लिया। जैसे ही मैंने यहाँ पर क्लिक किया, यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आधार नंबर बता रहा। अब बस मुझे अपना आधार नंबर डालना जो मेरे पैन कार्ड से लिंक है। तो यहाँ पर मैं अपना आधार नंबर इंटर किए दे रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपना आधार नंबर इंटर कर दिया। बस मुझे सबमिट के बटन पे क्लिक करना है, मेरा थर्टी रुपीज़ पेमेंट कर जाएगा। मैं सबमिट के बटन पे क्लिक करूंगा, यहाँ पर देख लीजिए मेरा थर्टी रुपीज़ पेमेंट कर चुका है। थर्टी रुपीज़ पेमेंट करने के बाद अभी देखिए थोड़ी देर लोडिंग होगा। लोडिंग होने के बाद मेरा पैन कार्ड का नंबर आ जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख लीजिए मेरी स्क्रीन पर लिख के आ चुका है पैन कार्ड का नंबर मेरा जो कि है। ये मुझे नोट करके रख लेना है। आप किसी भी कस्टमर का निकालेंगे ना तो नोट करके रख लेना है। आप लोग इसको दोबारा भी देख सकते हैं। दोबारा देखने के लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, बस आप लोगों को थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करके आना पड़ेगा और दोबारा से इंस्टेंट पैन फाइंड पे क्लिक करना होगा। और यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा है ना इंस्टेंट पैन फाइंड लिस्ट, आप लोगों को यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे क्लिक करेंगे तो आप लोग जितने भी ढूंढ के रखे होंगे ना वहाँ पर पैन नंबर सबसे पहले दिख जाएगा, फिर कस्टमर का आधार नंबर दिख जाएगा और यहाँ पर डेट दिख जाएगी कि किस डेट में आप लोगों ने निकाला है। तो आप लोग इसको अगर सही वे में यूज़ करेंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल वेबसाइट है। आप लोग अपने किसी भी कस्टमर के पैन कार्ड को नंबर को बहुत ईजिली बस एक मिनट के अंदर निकाल सकते हैं।
बस आपका थर्टी रुपीज़ पेमेंट करना पड़ेगा आपको, बाकी इसमें कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना पड़ता है। थर्टी रुपीज़ पेमेंट करने के बाद आपका यहाँ पर पैन नंबर निकल जाएगा। अब आप अपने कस्टमर का ये अप्लाई कर सकते हैं एनएसडीएल की वेबसाइट से, जैसे भी आप करते हो। अगर आप सभी लोगों को पैन कार्ड अप्लाई करना नहीं आता है तो आप सभी लोगों को आई बटन में वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके देख लीजिएगा, आप सभी लोगों को समझ में आ जाएगा कि अगर आप लोगों को दोबारा से पैन अप्लाई करना है तो आप कैसे कर सकते हैं। I think आप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा कि आप लोग किसी भी कस्टमर का अपने अगर पैन कार्ड खो गया है तो उसका pan number कैसे निकाल सकते हैं दोबारा अप्लाई करने के लिए। I think guys आप सभी लोगों को ये video पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को थोड़ी सी भी video पसंद आई हो ना तो प्लीज़ इस video को लाइक करना, इसे अपने दोस्तों के भी साथ शेयर करना। अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आप सभी लोगों को Jan Sewa Kendra से रिलेटेड ऐसी वीडियो इस चैनल पे देखने को मिलेगी। अगर आपका मेरे लिए कोई भी क्वेश्चन है या आप मुझसे कोई भी बात करना चाहते हैं तो आप लोग मुझे मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम यूजर नेम है mister Faizu zero seven one three. आप सभी लोगों को लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ जाके आप मुझे फॉलो कर लीजिएगा। वहाँ पर आप मुझे जो भी मैसेज करेंगे ना, मैं आप लोगों को उसका रिप्लाई भी करूँगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं हम लोग अपने किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद।